हेलो स्टूडेंट्स तो आज हम पढ़ेंगे क्लास सेवेंथ में lesson nineteen from tomorrow on. From यानी होता है से, टुमारो ऑन यानी कल, कल से। ठीक है, इस लेसन का नाम क्या है? फ्रॉम टुमारो ऑन, कल से। एन ए फ्रैंक आपको इमेज में दिख रही होगी, उनका नाम है एन ए फ्रैंक। और इनका जो ट्रांसलेशन है, जो अनुवाद है, यूसुफ लेफ्ट लेफ्ट विच के द्वारा किया गया है। इस लेसन में सबसे पहले बोल रहा है, how can we stay cool in different time discuss. How can कैसे, वी यानी हम, स्टे रहना, कूल शांत, इन डिफ़िकल्ट टाइम मुश्किल समय में। डिफ़िकल्ट यानी क्या होता है? मुश्किल, टाइम यानी समय। मुश्किल समय में हम कैसे शांत रह सकते हैं, इसका मतलब क्या हुआ? डिफ़िकल्ट टाइम यानी मुश्किल समय, इन यानी में, मुश्किल समय में वी हम कैसे शांत रह सकते हैं। कुल यानी शांत, स्टे यानी रहना, कैसे शांत रह सकते हैं। डिस्कस चर्चा करें। सबसे पहले तो हम यहाँ पर लेसन को पढ़ लेते हैं। From tomorrow on I shall be sad, from tomorrow on not today, today I shall be glad, and every day no matter how bitter it may be I shall say from tomorrow on I shall be sad not today. ये हमारा छोटा सा एक यहाँ पर लिखा गया है, पैराग्राफ है हमारा। इसको पढ़ने से पहले हम सबसे पहले यहाँ पर इसके जो मुश्किल वर्ड हैं उसको पढ़ लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आपका वर्ड मीनिंग में दिया हुआ है ग्लैड। ग्लैड का इधर दिया हुआ है हैप्पी। ग्लैड यानी क्या होता है? हैप्पी। ग्लैड यानी खुशी, ग्लैड यानी प्रशंसा, प्रसन्न, प्रसन्न होना, है ना। ग्लैड यानी क्या होता है? प्रसन्न। हैप्पी यानी खुशी, तो ग्लैड यानी खुशी होती है। बीटर, बीटर का क्या दिया हुआ है? फैक्ट और event that is difficult to accept. Bitter यानी कड़वा, बीटर यानी क्या होता है? कड़वा। फैक्ट तथ्य और इवेंट घटना, that is difficult to accept, accept यानी स्वीकार करना, डिफ़िकल्ट मुश्किल है, है ना। तो फैक्ट तथ्य या घटना जिसे स्वीकार करना मुश्किल है। ग्लैड यानी होता है प्रसन्नता, प्रसन्न, खुशी। बीटर यानी होता है कड़वा। तथ्य या घटना जिसे स्वीकार करना मुश्किल है। सैड, सैड यानी होता है उदास, अनहैप्पी, अप्रसन्न, दुखी, है ना। तो ये हमारा वर्ड मीनिंग है। इसमें हमारा जो दिया गया पैराग्राफ उसमें यही सब आए हुए हैं। सैड दुखी, ग्लैड यानी कि खुशी, प्रसन्न और बिटर यानी कि कड़वा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा lesson. From tomorrow on I shall be sad. From से टुमारो यानी कल, तो कल से आई यानी कि मैं, शैल बी सैड दुखी होऊँगा। यहाँ पर हम फ्यूचर की बात कर रहे हैं। कल से मैं दुखी होऊँगा। फ्रॉम टुमारो ऑन कल से, नॉट टुडे आज नहीं। Today I shall be glad. Glad यानी क्या बताया? खुशी। आज मुझे खुशी होगी। यहाँ पर फ्यूचर का हो रहा है इसलिए यहाँ पर होगी लिखा है, है ना। क्या है लेसन हमारा? From tomorrow on I shall be sad. कल से मैं दुखी होऊँगा। फ्रॉम टुमारो ऑन कल से, नॉट टुडे आज नहीं। Today I shall be glad आज मुझे खुशी होगी। And every day no matter how bitter it may be. And यानी और, एवरी डे हर रोज, no matter how bitter, how यानी चाहे कितना भी, बिटर यानी कड़वा, it may be क्यों ना हो, चाहे वह कितना कड़वा क्यों ना हो, आई शैल से मैं कहूँगा। From tomorrow on I shall be sad. कल से मैं दुखी होऊँगा। नॉट टुडे आज नहीं। तो हमारा लेसन यहाँ पर क्या बोल रहा है? फ्रॉम टुमारो ऑन कल से, आई शैल बी सैड मैं दुखी होऊँगा। फ्रॉम टुमारो ऑन कल से, नॉट टुडे आज नहीं। Today I shall be glad आज मैं आज मुझे खुशी होगी। एंड एवरी डे और हर रोज no matter how bitter it may be चाहे वह कितना भी कड़वा क्यों ना हो। I shall से मैं कहूँगा from tomorrow on I shall be sad कल से मैं दुखी हो जाऊँगा, आज नहीं। तो ये हमारा लेसन है। इस लेसन में ये बोल रहा है कि हमें चाहे कितने भी कड़वाहट क्यों ना हो, हमें हर दिन खुश रहना चाहिए। तो ये अपने बारे में सोच के कहा जा रहा है कि आ, कल से मैं दुखी हो जाऊँगा लेकिन आज मुझे दुख नहीं है, मैं आज मुझे खुशी होगी। ठीक है, तो हर दिन हमको यही बोलना है कि कल से मैं दुखी होऊँगा, आज मैं खुश रहूँगा। ठीक है, तो ये हमारा एक जो लेसन है उस इसी से डिपेंडेंट है। ये लेसन बोल रहा है कि हमको हमेशा आ, कल पे बोलते हैं ना कि कल दुखी हो जाएँगे तो आज खुश रहेंगे, तो रोज हम ऐसे ही बोलेंगे तो हम हमेशा खुश रहेंगे, हमेशा हैप्पी रहेंगे। ठीक है, तो ये हमारा वर्ड मीनिंग हमने पढ़ लिया था। अब हम देख लेते हैं यहाँ पर कि हमारा आंसर the following question है ना, हाँ, प्रश्नों के उत्तर यहाँ पर दिए हुए हैं, उसको थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। तीन ही क्वेश्चन यहाँ पर दिए गए हैं। पहला हमको बोल रहा है when will the child become sad, answer in one word. एक शब्द में हमको उत्तर देना है। इस प्रश्न का मतलब है व्हेन, कब, will the child become sad, कब बच्चा दुखी होगा, बच्चा कब दुखी होगा, फ्रॉम टुमारो ऑन, कब दुखी होगा, फ्रॉम टुमारो ऑन, यानी कि कल से। यहाँ पर बोल रहा है ना कि हम कल से दुखी होंगे, आज तो मैं खुश रहूंगा, ऐसा बोल रहा है, है ना। तो बच्चा यहाँ पर कब दुखी होगा, फ्रॉम टुमारो ऑन, कल से। सेकंड क्वेश्चन क्या बोल रहा है, what does she want to be today, what does she want to be today, इसका मतलब क्या हुआ, वह आज क्या चाहती है। वांट यानी चाहना, टुडे यानी आज, तो वह आज क्या चाहती है, वह क्या चाहती है, खुश रहना चाहती है। तो हम क्या लिखेंगे इसको, she wants to be glad today, वह आज खुश रहना चाहती है। थर्ड क्वेश्चन क्या बोल रहा है, from tomorrow on I shall be sad, कल से मैं दुखी हो जाऊंगा। What does the child mean when she say so.
What does the child mean बच्चे का मतलब है ना, बच्चा का क्या मतलब है? When she से सो जब वह कहती है। तो इसका मतलब क्या हुआ? जब वह कहती है तो बच्चा, बच्चे का क्या मतलब है? तो हमारा आंसर क्या हुआ यहाँ पर? The child means it it is certain certain यानी निश्चित। यहाँ पर बच्चे का मतलब है कि यह निश्चित है that she will a part with her family and life वह अपनी फैमिली का एक हिस्सा रहेगा एंड लाइफ और हमेशा जीवित रहेगा। यदि हम हमेशा खुश रहते हैं तो हम अपनी फैमिली का हमेशा एक हिस्सा रहते हैं और हमेशा जीवित रहते हैं। तो ये हमारा लेसन था। तो ये हमारा लेसन था फ्रॉम टुमारो ऑन कल से। चलिए एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। From tomorrow on I shall be sad from tomorrow on not today today I shall be glad and every day no matter how bitter it may be I shall say from tomorrow on I shall be sad not today. कल से मैं दुखी हो जाऊँगा, कल से, आज से नहीं। Not today आज नहीं। आज मुझे खुशी होगी और हर रोज़, चाहे वह कितना भी कड़वा क्यों ना हो, मैं कहूँगा, कल से मैं दुखी होऊँगा, आज नहीं। तो ये हमारा लेसन था, छोटा सा पैराग्राफ, जिसमें छोटा सा पैराग्राफ है, लेकिन यहाँ पर जो इसका मीनिंग है वो बहुत ही बड़ा है। तो यहाँ पर हमारा लेसन यहाँ पर कंप्लीट होता है।